नमस्कार दोस्तों, dharmik tathya में आपका स्वागत है। दोस्तों, शिव पुराण के अनुसार आदिकाल के समय चारों तरफ सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा था। न सूर्य दिखाई देते थे न चंद्रमा। ग्रह नक्षत्रों का भी कहीं पता नहीं था। न दिन होता था न रात। अग्नि, जल, वायु और पृथ्वी का भी नामो निशान नहीं था। उस समय एकमात्र सतब्रह्म अर्थात सदाशिव की ही सत्ता विद्यमान थी, जो अनादि और चिन्मय कही जाती थी। उन्हीं भगवान सदाशिव को ईश्वर तथा सर्वलोक महेश्वर कहते हैं। शिव पुराण के अनुसार आदि काल में भगवान शिव और माता आदिशक्ति वार्तालाप कर रहे थे। तब भगवान सदाशिव ने माता आदिशक्ति से कहा, हे देवी, हमें सृष्टि के लिए किसी दूसरे पुरुष का सृजन करना चाहिए, जिसके कंधे पर सृष्टि संचालन का भार रखकर हम आनंद पूर्वक विचरण कर सकें। तब माता आदिशक्ति ने कहा, हे प्रभु, आप सृष्टि के पालनहार हैं। आपने सृष्टि के भलाई के लिए ही ऐसा सोचा होगा। उस समय भगवान सदाशिव ने माता आदिशक्ति के कथन को सुनकर पूरी शक्ति से अपने बाएं अंग के 10वें भाग पर अमृत मल दिया। उसी समय वहां एक दिव्य पुरुष प्रकट हुआ। उसका सौंदर्य अतुलनीय था। वह परम शांत तथा अथाह सागर की तरह गंभीर था। रेशमी पीतांबर से उनके अंग की शोभा दुगनी हो रही थी। उनके चारों हाथों में शंख, चक्र, गदा और कमल सुशोभित हो रहे थे। उस दिव्य पुरुष ने भगवान शिव को प्रणाम करके कहा, हे भगवान, मेरा नाम निश्चित कीजिए और मुझे मेरा काम बताइए। उनकी बातें सुनकर भगवान शिव ने कहा, हे वत्स, व्यापक होने के कारण तुम्हारा नाम विष्णु होगा। सृष्टि का पालन करना तुम्हारा कार्य होगा। इस समय तुम जाओ और घोर तप करो। भगवान शिव का आदेश प्राप्त कर भगवान विष्णु कठोर तपस्या करने लगे। उस तपस्या की ऊर्जा से उनके अंगों से जल की धाराएं निकलने लगी, जिससे सूना आकाश भर गया। फिर पंचभूत जल, आकाश, पृथ्वी, अग्नि और वायु की उत्पत्ति हुई और इसी से जीवन का सृजन हुआ। बाद में उन्होंने थककर उसी जल में शयन किया। जल अर्थात नार में शयन करने के कारण ही भगवान विष्णु का नाम नारायण हुआ। कुछ समय पश्चात भगवान विष्णु की नाभि से एक उत्तम कमल प्रकट हुआ। उसी समय भगवान शिव ने अपने दाहिने अंग से ब्रह्मा जी को प्रकट करके उस कमल पर रख दिया। भगवान शिव की माया से मोहित हो जाने के कारण बहुत दिनों तक ब्रह्मा जी उस कमल में भ्रमण करते रहे, किंतु उन्हें अपने उत्पत्तिकर्ता का पता नहीं लगा। आकाशवाणी द्वारा तप का आदेश मिलने पर ब्रह्मा जी ने अपने जन्मदाता के दर्शन के लिए 12 वर्षों तक कठोर तपस्या की। तत्पश्चात उनके सम्मुख भगवान विष्णु प्रकट हुए।
भगवान शिव की लीला से उस समय वहां भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी के बीच विवाद छिड़ गया। तभी अचानक उन दोनों के बीच एक दिव्य अग्नि स्तंभ प्रकट हुआ। बहुत प्रयास के बाद भी ब्रह्मा और विष्णु उस अग्नि स्तंभ के आदि अंत का पता नहीं लगा सके। अतः थक हार कर भगवान विष्णु ने प्रार्थना की कि हे प्रभु, हम आपके स्वरूप को नहीं जानते, आप जो कोई भी हो हमें दर्शन दीजिए। भगवान विष्णु की प्रार्थना सुनकर महादेव प्रकट हुए और बोले, हे वत्स, मैं तुम दोनों के तप और भक्ति से भलीभांति संतुष्ट हूँ। हे ब्रह्मा, तुम मेरी आज्ञा से जगत की सृष्टि करो और हे विष्णु, तुम इस जगत का पालन करो। तभी भगवान शिव ने अपने हृदय भाग से रुद्र को प्रकट किया और उन्हें संहार का दायित्व सौंपकर अंतर्ध्यान हो गए। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।